हाथ में शराब, आखों में गमी, जहरे पर उदाती और टूटा हुआ ये जिस सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है मैं, आज कार्थिक शराब के नशे में डूप कर अपनी नायरा को कर रहे हैं याज देखे तो जरा कार्थिक आज कितने परेशान लग रहे हैं, भई कार्थिक को देख कर तो ऐसा लगता है जैसे आज कार्थिक अपने गम को शराब के जर्ये पीने की कोशिश कर रहे हैं कार्टिक अपनी नाइरा के बारे में सोच ही रहे होते हैं कि इतने में कोई आकर करता है दर्वाजा नौक जिसके बाद कार्टिक हो जाते हैं शौक क्योंकि दर्वाजे पर कोई और नहीं बलकी नाइरा होती है है कि इतने हैं यह क्योता हैँए कर हैं विद आड़ा कि बास कि आड़ा को बीश नादो को ही भाले आप में लाजे से पहले फाहां से चले कि गुए फिर नाइरा हैं प्र वोट आजेद रखियो आड़ा को पीकर सभी कह में कुणनाते पर नौक देशल नायरा का टॉवल उनके घर की बालकनी से नीचे किर जाता है और जब नायरा अपना टॉवल लेने फिल्डी के कमपाउंड में जाती है तभी उन्हें एक बच्ची बताती है कि इस बिल्डिंग में एक नए भीया आए है जिनके यहां गिर गया है नायरा का टॉवल जिसके बाद नायरा उस बच्ची के साथ नए सोसाइटी मेंबर के घर जाती है और तब नायरा का सामना होता है कार्थिक से क्योंकि कार्थिक ही वो शक्स है जो नायरा के पडोसी बन कर आए है जब बिछड़े प्रेमी पडोसी बनते हैं तो दशने इश्क तो होता ही है न और ऐसा ही कुछ हमें देखने को भी मिला अब ये लव बड्स बन गए है पडोसी ऐसे में कायरा की एक बार फिर से शुरू हो गई है नई कहानी जहां कार्थिक नायरा की ही बिल्डिंग में हो गए है शेफ्ट ऐसे में दोनों की लव स्टोरी क्या मोड लेगी